आशुलिपि मासिक पत्रिका प्रतिलेखन संख्या 27, 28 और 29, स्पीड 100 शब्द प्रति मिनट, स्टार्ट। महोदय कॉमा हाल के महीनों में देश के कुछ हिस्सों में जो सांप्रदायिक दंगे हुए हैं उससे इस सदन को गहरा दुख और चिंता हुई है। स्टॉप। इसी प्रकार देश के सब सही विचारों वाले लोगों को भी दुख पहुंचा है। स्टॉप। धर्मनिरपेक्षता और लोकतंत्र हमारे देश के दो स्तंभ हैं। स्टॉप। इन्हीं के आधार पर हमारा समाज खड़ा हुआ है। स्टॉप। बहुत पुराने जमाने से हमारे देश के अधिकांश लोगों की धर्मनिरपेक्षता कॉमा धार्मिक सहिष्णुता कॉमा शांति और सब मनुष्य मनुष्यों के प्रति सद्भाव में आस्था रही है। स्टॉप। इस कारण से यह स्पष्ट है कि कुछ स्थानों पर सांप्रदायिकता की जो भावना दिखाई पड़ती है और जो हमारे समाज के कुछ छोटे हिस्सों को प्रभावित करती है और जिससे सांप्रदायिक भावना भड़कती है या फूट फैलती है कॉमा तनाव पैदा होता है और हिंसा होती है कॉमा उससे हमारे देश के लोग बहुत उद्विग्न और चिंतित होते हैं। स्टॉप। यह संतोष की बात है कि जिन इलाकों में यह घटनाएं घटी कॉमा वहां सामान्य लोग कॉमा चाहे वे किसी भी जाति के क्यों नहीं थे कॉमा पूर्ण सद्भाव और शांति के वातावरण में रहते रहे। स्टॉप। वस्तुतः ऐसे अनेक उदाहरण देखने को मिले कि एक संप्रदाय के लोगों ने दूसरे संप्रदाय के लोगों के जान जान माल की रक्षा की। स्टॉप पैरा। हम सबको ऐसी घटनाओं की कड़ाई से निंदा करनी चाहिए। स्टॉप। मुझे विश्वास है कि यह सदन इन घटनाओं की निंदा और भर्त्सना करेगा और उन लोगों के प्रति मेरे साथ मिलकर सहानुभूति प्रकट करेगा जो पथभ्रष्ट लोगों की हिंसा और अपराधों का शिकार बने हैं। स्टॉप। जैसा कि सदन को विदित है कॉमा सरकार ने हाल में इन घटनाओं की जांच के लिए एक आयोग नियुक्त किया है। स्टॉप। इस आयोग का काम उन कारणों का पता लगाना होगा जिनसे ये घटनाएं हुई और आयोग भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने का उपाय भी सुझाएगा। स्टॉप। भारत को संसार का सबसे बड़ा मिला जुला समाज होने का श्रेय है और यहाँ अनेक महान और प्राचीन धर्मों के अनुयायी रहते हैं। स्टॉप। सांप्रदायिकता एक ऐसी बुराई है कॉमा जो मनुष्यों में फूट डालती है और समाज के टुकड़े कर देती है। स्टॉप। यह हमारी मूल प्रवृत्ति और सांस्कृतिक परंपरा के विरुद्ध है। स्टॉप। हमारे देश की एकता और अखंडता के लिए खतरा है और हमें देश की एकता को सबसे अधिक महत्व देना चाहिए। स्टॉप पैरा। भारत की नागरिकता में देश के सब लोग हिस्सेदार हैं। स्टॉप। देश के प्रत्येक नागरिक के समक्ष उत्पन्न होने वाला खतरा कॉमा चाहे वह नागरिक किसी भी संप्रदाय कॉमा जाति कॉमा धर्म अथवा भाषा कॉमा वर्ग का क्यों न हो कॉमा हम सब के लिए खतरा है। स्टॉप। मुझे विश्वास है कि सदन के सब सदस्य देश के लोगों से यह अपील करने में मेरे साथ हैं कि सब देशवासी देश की एकता और समान राष्ट्रीय उद्देश्य की पूर्ति के लिए मिलकर काम करेंगे। स्टॉप। देश का प्रत्येक पुरुष कॉमा स्त्री और बच्चा देश की धरती पर बिना किसी भय के विचरण करने को स्वतंत्र होना चाहिए और उसे इस बात का गर्व होना चाहिए कि वह इस महान देश का नागरिक है। स्टॉप। विघटनकारी शक्तियां और प्रवृत्तियां सब समाजों में और सब कालों में मौजूद रही है। स्टॉप पैरा। महोदय कॉमा भारत में भी ये शक्तियां स्वतंत्रता संग्राम के दौर में ही मौजूद थी कॉमा लेकिन राष्ट्रीयता की मुख्यधारा इतनी शक्तिशाली थी कि वह इनकी उपेक्षा करके आगे बढ़ सकती थी और इनका मुकाबला कर सकती थी। स्टॉप। इसी कारण से हम लोग आगे बढ़ सके। स्टॉप। स्वतंत्रता के बाद के वर्षों में हमें किसी न किसी रूप में इन शक्तियों का सामना करना पड़ा। स्टॉप। वस्तुतः राष्ट्रीय एकता का संघर्ष कॉमा राष्ट्रीय एकजुटता का संघर्ष कॉमा हमारे संविधान में निहित आदर्शों और लक्ष्यों की रक्षा का संघर्ष निरंतर चल रहा है और इसे इसी प्रकार पूरी कड़ाई से चलाना है। स्टॉप। मैं नहीं समझती थी कि कभी ऐसा समय आ सकता है जब वह शक्तियां अपना सिर न उठाना चाहेंगी कॉमा लेकिन हमारा प्रयास एक ऐसा वातावरण तैयार करने का होना चाहिए कॉमा हमें ऐसी परिस्थितियों का निर्माण करने की कोशिश करनी चाहिए जिसमें यह संभव न हो सके और यदि ये शक्तियां सिर उठाने की कोशिश करें तो पूरा समाज इनका मुकाबला करे। स्टॉप पैरा। जब हम पूरे देश की स्थिति पर विचार करते हैं कॉमा तो हम अनुभव करते हैं कि यह चिंता का कारण है और यह शर्म की बात भी है कि अपने देश में ही कॉमा अपने घरों में कॉमा अपने काम करने के स्थानों पर देश के लोगों को किसी विशेष समुदाय अथवा धर्म का अनुयायी होने के कारण अपने जीवन का भय हो। स्टॉप। देश के किसी भी हिस्से के नागरिक को किसी अन्य भाग में असुरक्षित अनुभव करने का मौका नहीं मिलना चाहिए। स्टॉप। कोलकाता कॉमा मुंबई और चेन्नई में जो बड़े बड़े उद्योग कायम हैं वे पूरे देश की पूंजी और पूरे देश की कुशलता के कारण ही संभव हुए हैं। स्टॉप। अतः देश के प्रत्येक नागरिक को यह अधिकार है कि वह देश के प्रत्येक भाग में भय से मुक्त होकर रह सके और काम कर सके। स्टॉप। अपने देशवासियों की हत्या करने से अथवा उन पर हमला करने से किसी समस्या का हल नहीं निकलता और जो लोग ऐसे समाज विरोधी और राष्ट्र विरोधी कामों में हिस्सा लेते हैं वे हमारी एक पुरानी कहानी के उस बंदर के समान हैं कॉमा जिसने मक्खी मारने की कोशिश में अपने मालिक पर भी वार कर दिया। स्टॉप। इसी प्रकार ऐसे काम करने वाले लोग कालांतर में स्वयं अपने आप को हानि पहुंचाएंगे। स्टॉप पैरा। अतः राष्ट्रीय एकता की आवश्यकता केवल नैतिक कारणों से ही नहीं है। स्टॉप। नैतिक कारण निश्चय ही विद्यमान है कॉमा लेकिन आज के संसार में कॉमा और जिस रूप में संसार विकसित हो रहा है कॉमा उसे देखते हुए देश के अस्तित्व को बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय एकता आवश्यक है स्टॉप। यदि हम अपनी विकास योजनाओं को आगे बढ़ाना चाहते हैं और एकता तथा शक्तिपूर्वक उन्नति करना चाहते हैं तो राष्ट्रीय एकता की व्यावहारिक आवश्यकता है स्टॉप। केवल इस रूप में इस समस्या के महत्व को समझकर ही हम पूरे देश में ऐसी भावना पैदा कर सकते हैं कॉमा जिससे इस समस्या को प्रभावशाली ढंग से सुलझाया जा सके स्टॉप। लेकिन आधुनिक भारत का समस्त इतिहास ऐसा है कॉमा जिसमें ऐसी कठिनाइयों पर विजय प्राप्त की गई है स्टॉप। पैरा महोदय कॉमा आज जिन देशों को अपनी उन्नत भाषाएं भी हैं कॉमा वहां भी स्कूलों में एक विदेशी भाषा सीखना आवश्यक होता है स्टॉप। वह भाषा चुनने की अनुमति होती है, अंग्रेजी हो कॉमा फ्रेंच हो या जर्मन हो या कोई और हो स्टॉप। लेकिन हम वास्तव में क्या देखते हैं कि आजकल लोग चाहे रूस के हों कॉमा चाहे दूसरे देशों के हों कॉमा अंग्रेजी ज्यादा चुन रहे हैं स्टॉप। अब कॉमा हमें एक लाभ है कि अंग्रेजी का ज्ञान हमें थोड़ा बहुत पहले से ही है और अंग्रेजी सिखाने के साधन भी थोड़े बहुत हैं स्टॉप। यह मैं मानती हूं कि पहले जितने साधन थे कॉमा उनसे अब कम हो गए हैं स्टॉप। अंग्रेजी का स्तर बिल्कुल नीचा हो गया है और कभी-कभी तो अंग्रेजी हमारे यहाँ बोली जाती है वह एक ढंग से हमारी ही भाषा है स्टॉप। वह शायद किसी दूसरे देश में ठीक ठीक समझ में भी न आए स्टॉप। लेकिन यह सब होते हुए भी अंग्रेजी एक कड़ी है स्टॉप। जैसे हम राष्ट्र में कड़ी चाहते हैं वैसे एक अंतर्राष्ट्रीय कड़ी भी होनी चाहिए स्टॉप। पैरा लेकिन भाषा समस्या ने हमारे देश में जो रूप लिया है वह अद्भुत ही है स्टॉप। किसी न किसी कारण कॉमा।
गलत या ठीक कॉमा दक्षिण के लोगों को यह ख्याल हो गया है कि हिंदी आने से हमारी नौकरियों को खतरा पैदा हो जाएगा स्टॉप। स्वभावतः इससे आंदोलन हुए स्टॉप। अभी अभी हमारे माननीय सदस्य ने कहा कि यह भ्रम उत्तर भारत के विद्यार्थियों को भी हो गया है स्टॉप। अब कोई रास्ता निकालना है जिससे कि यह भ्रम उनके मन से निकल जाए स्टॉप। अब वास्तविकता क्या है प्रश्नवाचक। वास्तविकता यह है कि अच्छी लगे चाहे नहीं, अंग्रेजी चल रही थी स्टॉप। हमने जब हिंदी को राजभाषा कहा तो उससे स्थिति बदली स्टॉप। अब जो हम यह संशोधन विधेयक ला रहे हैं कॉमा इससे हिंदी राजभाषा बनी रहेगी स्टॉप। हिंदी की जगह न कम हुई न उसका महत्व कम हुआ कॉमा बल्कि साथ साथ हम कह रहे हैं कि हिंदी को सिखाने के लिए और जोर के साथ चेष्टा होगी स्टॉप। हर वर्ष उसकी रिपोर्ट सदन के सामने रखी जाएगी और सदन देख सकेगा कि काम अच्छी तरह से चला या नहीं और उसमें क्या कमियां हैं स्टॉप पैरा। अहिंदी भाषी लोगों के सामने यह समस्या रही है कि जब हिंदी का सीखना बढ़ रहा है कोमा और जब हिंदी में उत्तरोत्तर काम बढ़ेगा कोमा तो वह उस नए नक्शे में कैसे बैठेंगे स्टॉप। इसका रास्ता यह ढूंढा गया कि उनके लिए अनुवाद हो और जो लोग अभी हिंदी नहीं जानते हैं उनके लिए हिंदी सिखाने का भी प्रबंध हो ताकि उन्हें कोई कठिनाई महसूस नहीं हो स्टॉप। जब एक बीच का रास्ता ढूंढा जाता है तो आप सभी को मालूम है कि सभी लोग उसका विरोध करते हैं क्योंकि उससे किसी को भी पूरी तरह संतोष नहीं होता स्टॉप। यह लाचारी है क्योंकि किसी की भी इस समय पूरी बात नहीं मानी जा सकती स्टॉप। इस बात को मैं फिर से दोहराऊंगी जिसे मैं पहले भी अनेक बार।
कह चुकी हूं कि हमें देश की एकता। Thank you. साथियों, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। गति बढ़ाने के लिए नियमित अभ्यास करें। इस चैनल पर 80, 100, 120, 140 और 160 शब्द प्रति मिनट की गति से Dictation उपलब्ध हैं, जिनका आप स्वयं भी लाभ लें और अपने मित्रों को भी शेयर करना न भूलें। Dictation अच्छा और बुरा लगा तो लाइक और डिसलाइक अवश्य करें। कोई सुझाव या प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें।